हाय गाइस, मेरा नाम है संदीप, आप देख रहे हो Chroma tech YouTube channel. And इस वीडियो के अंदर आज हम बात करेंगे लेटेस्ट Oxygen OS 11 के एक पोर्ट रोम के बारे में जो कि स्टेबल वर्जन के ऊपर बेस्ड है Redmi Note 7 Pro के लिए। चलो वीडियो स्टार्ट करते हैं, बट उससे पहले अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर देना, वीडियो पसंद आती है तो एक लाइक ज़रूर से कर सकते हो। सबसे पहले चलते हैं इस रोम के अबाउट फ़ोन के अंदर। सो अबाउट फ़ोन का सेक्शन आपको कुछ इस तरीके से देखने को मिलेगा। ये वाली रोम वन प्लस सेवन डिवाइस से पोर्टेड है एंड बेस्ड है स्टेबल वर्जन के ऊपर। एंड्रॉयड 11 आपको डेफिनेटली मिल जाएगा। अगर हम एंड्रॉयड 11 के ऊपर जाते हैं तो आपको जो है Android security patch level March का देखने को मिलेगा and Google Play system update है वो अप्रैल वन ट्वेंटी ट्वेंटी का मिलता है, 21 का सॉरी देखने को मिलता है। उसके बाद कर्नल की अगर बात करें तो यहाँ पे हाइड्रा प्लस कर्नल को यूज़ किया है, जिसके अंदर जो परफॉर्मेंस है ना वो काफ़ी अच्छी है। बाकी चीज़ें आपको मैं बताता हूँ क्या चीज़ आपको मिलती है। बिल्ड नंबर वगैरह आप यहाँ पे चेकआउट कर सकते हो। सिस्टम के अंदर सभी चीज़ें सेम है, जो चीज़ मेन है वही बताऊंगा, ज़्यादा टाइम आपका वेस्ट यहाँ पे नहीं करने वाला। तो सीधा चलते हैं यहाँ पे कस्टमाइजेशन के अंदर। कस्टमाइजेशन के अंदर आपको यहाँ पे वॉलपेपर्स देखने को मिलेंगे। यहाँ पे जो वॉलपेपर्स है वो आपको यहाँ पे लाइव भी देखने को मिलेंगे, उस साथ में आपको यहाँ पे स्टैटिक वॉलपेपर्स भी देखने को मिलेंगे। अगर आप लाइव वॉलपेपर यूज़ करना चाहते हो तो डेफिनेटली कर सकते हो, कोई आपको लैग वगैरह यहाँ पे लाइव वॉलपेपर के साथ नहीं आने वाला। उसके साथ क्लॉक ऑन एम्बिएंट डिस्प्ले का ऑप्शन है जो कि आपको यहाँ पे सभी अपडेटेड क्लॉक्स वगैरह यहाँ पे देखने को मिल जाएंगी, इसको यूज़ कर सकते हो। एफ ओ डी एनिमेशन मिलता है जो कि यूजलेस है Redmi Note 7 Pro के लिए एंड होराइजन लाइट का भी ऑप्शन है। एक्सेंट कलर आप चेंज कर सकते हो। सिस्टम आइकॉन्स के अंदर अगर चले तो ये चीज़ आपको मैं चेक करवा देता हूँ वर्किंग है या नहीं। तो यहाँ पे स्वाइप डाउन करके देखते हैं तो इसको आप यहाँ पे डेफिनेटली यूज़ कर सकते हो। देन अगर आइकन पैक के अंदर आते हैं, hydrogen one plus even rounded या फिर स्क्वायर, आप कोई भी यहाँ पे सेट कर सकते हो, जो भी आपको पसंद है वो आप यहाँ पे आइकन पैक लगा सकते हो। ये आपको ऑप्शनली यहाँ पे देखने को मिल जाएंगे। नेक्स्ट चलते हैं फॉन्ट के ऊपर, तो one plus and Roboto font आपको इस रोम के ऊपर मिल जाएगा। डिस्प्ले की बात करेंगे तो यहाँ पे अडेप्टिव ब्राइटनेस वर्किंग है। एडवांस्ड के अंदर आपको यहाँ पे नॉच डिस्प्ले का ऑप्शन मिलता है। सो यहाँ से आप जो है नॉच को हाइड कर सकते हो कुछ इस तरीके से। एंड बैक आते हैं तो यहाँ पे आपको और भी ऑप्शंस मिल जाएंगे स्क्रीन कैलिब्रेशन के रिलेटेड, तो आप इसको नेचुरल विविड या फिर एडवांस्ड के अंदर जाके और ट्वीक कर सकते हो। तो बाकी जितनी भी चीज़ें हैं वो ऑलमोस्ट सिमिलर है, कुछ ज़्यादा चेंजेस आपको नहीं मिलेंगे। स्टेटस बार के अंदर वो सभी चीज़ें आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएंगी, सो वो आप अपने अकॉर्डिंगली देख सकते हो। साउंड एंड वाइब्रेशन का पैनल आपको कुछ इस तरीके से मिलेगा। एंड इस रोम के अंदर अगर आप वाइब्रेशन के ऊपर स्विच करना चाहते हो तो डायरेक्टली आपको ऑप्शन मिल जाएगा। आप देखोगे ना यहाँ पे आपको ऑप्शन मिल जाएगा फाइव फ़ोन ऑन वाइब्रेट। अगर हम यहाँ पे करते हैं तो फ़ोन म्यूटेड एंड इसको इनेबल करते हैं तो आपका यहाँ पे जो है रिंगर मोड के अंदर आ जाएगा या फिर नॉर्मल मोड के ऊपर आ जाएगा। उसके बाद यहाँ पे डॉल्बी एटमॉस मिल जाता है जिसको आप यूज़ कर सकते हो एंड सभी आपको वन प्लस के सिस्टम साउंड पैक वगैरह देखने को मिल जाएंगे। एंड बटन एंड जेस्चर्स के अंदर आपको कुछ जेस्चर्स मैं चेक करवा देता हूँ, बेसिकली जो आपके काम काफ़ी आने वाले हैं। तो सबसे पहले क्विक जेस्चर्स के अंदर आते हैं। यहाँ पे थ्री फिंगर स्क्रीनशॉट आप यूज़ कर सकते हो। डबल टैप टू वेक का ऑप्शन आपके लिए वर्किंग है या नहीं तो वो आप देख सकते हो, ये आपका काफ़ी अच्छे से वर्किंग है। डबल टैप टू स्लीप भी आपका लॉक स्क्रीन के ऊपर यहाँ पे वर्किंग है। उसके बाद बात करेंगे यहाँ पे कुछ और चीज़ों की। नेविगेशन बार एंड जेस्चर आप यहाँ पे इनेबल कर सकते हो एंड बाकी चीज़ें आपको ऑलमोस्ट सिमिलर यहाँ पे देखने को मिल जाएंगी। तो इस रोम को यूज़ करते हुए मुझे एक दिन से ज़्यादा टाइम हो चुका है। एंड यहाँ पे अगर बात करें ना बैटरी बैकअप की, तो ऑलमोस्ट आपको सेवन टू एट आवर के बीच में स्क्रीन ऑन टाइम मिलेगा एंड उससे ज़्यादा भी मिल सकता है depending upon your battery health and usage के ऊपर भी डिपेंड करता है कि आप कौन से ऐप्स यूज़ करते हो। मैंने इस रोम को जो है यहाँ पे ज़्यादा हार्डली यूज़ किया है, लाइक इससे जो है ten eighty P sixty F P S के ऊपर वीडियो रिकॉर्ड की एंड कुछ इस तरीके से मैं फ़ोन को यूज़ करता हूँ। सो मुझे थोड़ा कम यहाँ पे बैटरी बैकअप मिला है, बट जो है बैटरी बैकअप आपको डेफिनेटली अच्छा मिलने वाला है। एंड अगर बात करें ना, जब आपका यहाँ पे डिवाइस थोड़ा सा ज़्यादा हीट हो जाता है तो आपको ऊपर यहाँ पे एक नोटिफिकेशन आएगा, आपका डिवाइस यहाँ पे हीटेड हो चुका है, तो आपके जो सेंसर्स वगैरह हैं वो जो है बंद हो जाएंगे या फिर आपको जो है ब्राइटनेस कम ज़्यादा हो जाएगी, तो वो नोटिफिकेशन आपको मिलेगा। ये चीज़ मैंने नोटिस की थी जब मैं वीडियो रिकॉर्ड कर रहा था। एंड चार्जिंग स्पीड की अगर बात करें तो मैंने इसको मॉर्निंग में आज चार्ज किया हंड्रेड परसेंट तक, तो वहाँ पे मुझे कोई भी जो है स्लो चार्जिंग का इशू नहीं फेस करना पड़ा। बट जब मैं मैंने अब इसको जो है चार्ज पे लगाया, आपको मैं दिखा देता हूँ एक बार फिर से, तो मुझे थोड़ा स्लो चार्जिंग का इशू लगा 18 वॉट फास्ट चार्जर के साथ, क्योंकि यहाँ पे जो थर्मल्स आपको मिलते हैं ना उसके कारण आपको थोड़ी हीटिंग इशू फेस करनी पड़ सकती है एंड चार्जिंग स्पीड भी थोड़ी आपकी स्लो हो सकती है। बट नॉर्मली मैंने आपको बता दिया, मॉर्निंग के अंदर जब मैंने लगाया तो मुझे कोई चार्जिंग का इशू यहाँ पे नहीं आया था। अभी यहाँ पे मुझे थोड़ा सा ऐसे लगा कि यहाँ पे चार्जिंग का इशू है, तो वो चीज़ आप अपने अकॉर्डिंगली ट्राई करना तो और कमेंट करके बताना कि आपको स्लो चार्जिंग का इशू आया या फिर नहीं। डिवाइस के सर्टिफिकेशन की बात करेंगे तो जो आपका डिवाइस है वो यहाँ पे सर्टिफाइड देखने को मिलता है, तो यहाँ पे आप without root banking apps use कर सकते हो। मैजिस्क अगर आप फ्लैश करना चाहते हो तो लेटेस्ट वाला मैजिस्क फ्लैश करना 22.1 वाला, और इसके अंदर आपको सेफ्टी नेट एपीआई एरर देखने को मिलेगी, तो जिसको आपको मैन्युअली ही फिक्स करना होगा। डीआरएम इन्फो के अंदर आते हैं, सो यहाँ पे आपको मिलता है वाइड वाइन एल वन का सपोर्ट। एंड अगर स्टॉक कैमरा की बात करें ना तो स्टॉक कैमरा आपको यहाँ पे मिलता, कोई भी कैमरा आपको नहीं मिलता। मैंने यहाँ पे जो है जी कैम 8.1 फ्लैश किया है या फिर सॉरी इंस्टॉल किया है एंड ये काफ़ी अच्छे से वर्किंग है। फोर के थर्टी एफ पी एस तक आप मैक्सिमम वीडियो एंड जो स्लो मोशन वीडियोज़ है वो वन बाई फोर एक्स तक आप यहाँ पे रिकॉर्ड कर सकते हो। ये चीज़ आपको देखने को मिल जाती है। अब ये वाला जो लॉन्चर है ये आपको वन प्लस का लेटेस्ट अपडेटेड लॉन्चर मिल जाता है एंड लेफ्ट साइड के अंदर गूगल कार्ड्स का ऑप्शन है। बात करेंगे इस लॉन्चर के स्मूथनेस की। सबसे पहले ऐप ओपनिंग या फिर क्लोजिंग स्पीड आप यहाँ पे चेक कर सकते हो, कुछ इस तरीके से देखने को मिलेगी। एंड एक चीज़ आपको मैं बता देता हूँ, ज़्यादा लैग आपको जो है फेस करना तो नहीं पड़ेगा जब आप यहाँ पे जो है लाइव वॉलपेपर यूज़ करोगे, बट थोड़ा ऐसे आपको जो है जिटरीनेस टाइप फील होगा जब आप ऐप ऐप को ओपन या फिर क्लोज करोगे ना, तो थोड़ा सा आपको यहाँ पे इशू आ सकता है। सो देख सकते हो कुछ इस तरीके से आपको यहाँ पे जो है चीज़ें देखने को मिल जाती है। एंड रैम मैनेजमेंट भी काफ़ी अच्छा खासा आपको इस रोम के ऊपर मिल जाएगा। ये रिसेंट्स मेन्यू कुछ इस तरीके से मिलता है। एंड आप काफ़ी सारे ऐप्स को वन प्लस के जो भी ऐप्स आपको मिलते हैं उनको आप जो है अपडेट्स के अंदर जाके जो है अपडेट कर सकते हो। ये चीज़ आपको ऑप्शनल यहाँ पे देखने को मिल जाती है। इवन लॉन्चर मैंने फ़िलहाल अपडेट नहीं किया, तो आप यहाँ पे इसको भी अपडेट वगैरह कर सकते हो। ये स्टॉक वाला लॉन्चर मैं अभी यूज़ कर इस रोम के परफॉर्मेंस के ऊपर। सो परफॉर्मेंस है ना डेली लाइफ के अंदर मैं बताता हूँ वो काफ़ी आपको अच्छी मिलेगी, स्मूथनेस काफ़ी अच्छी है एंड कोई लैग वगैरह आपको यहाँ पे नहीं फील होगा जब आप यूज़ करोगे। और थोड़ा लैग आपको मैंने बता दिया कि आप जब यहाँ पे लाइव वॉलपेपर यूज़ करोगे थोड़ा आपको फेस करना पड़ सकता है, बट ऐसे कोई मेजर लैग वगैरह आपको यूआई के अंदर नहीं फेस करना पड़ेगा। एंड टू टू स्कोर की अगर बात करें तो 8.4.7 के ऊपर जो स्कोर है वो है टू लाख ट्वेंटी एट थाउजेंड के ऊपर। एंड यहाँ पे जो आपका गीक बेंच फाइव है उसके ऊपर स्कोर 492 का आपको मिलता है सिंगल कोर के ऊपर एंड 1466 का स्कोर मिलता है मल्टी कोर के ऊपर। सो ये आपको स्कोर्स वगैरह देखने को मिल जाते हैं। सो एक्चुअली में परफॉर्मेंस काफ़ी अच्छी आपको यहाँ पे देखने को बात करेंगे। सबसे पहले यहाँ पे आपको थोड़ा सा हीटिंग इशू आ सकता है बिकॉज ऑफ थर्मल्स. जो थर्मल्स यहाँ पे आपको मिलते हैं ना इनबिल्ट, उसके कारण थोड़ा सा आपको हीटिंग इशू आ सकता है चार्जिंग के टाइम भी और यहाँ पे गेमिंग करते टाइम भी। बट जो गेमिंग है ना वो काफ़ी अच्छी आप कर सकते हो। थोड़ा सा फ्रेम ड्रॉप भी आपको मिलेगा जो है हीटिंग के कारण, वो चीज़ मैंने नोटिस की थी, बट कुछ ऐसे मेजर फ्रेम ड्रॉप आपको नहीं मिलने वाला। डेफिनेटली आप एक हार्ड कोर गेमिंग यहाँ पे कर सकते हो, कोई आपको यहाँ पे इशू नहीं आने वाला। ये चीज़ आप ट्राई कर लेना, आपको कोई भी यहाँ पे दिक्कत नहीं आने वाली। और अभी जो आप यहाँ पे गेम प्ले देख रहे हो वो है स्मूथ प्लस 90 एफपीएस के ऊपर। आप यहाँ पे इनेबल करके इसको खेल सकते हो। आपको जो स्टॉक सेटिंग मिलती है वो है स्मूथ प्लस अल्ट्रा, बैलेंस के साथ ultra and H D plus high, तो मैक्सिमम यही फ्रेम रेट मिलेंगे। बट आप स्मूथ प्लस एक्सट्रीम वगैरह के ऊपर खेल सकते हो, आपको कोई भी यहाँ पे इशू नहीं आने वाला। काफ़ी अच्छी ऑप्टिमाइजेशन एंड काफ़ी तगड़ी परफॉर्मेंस आपको गेमिंग के अंदर भी देखने को मिल जाएगी। एंड फ्लैशिंग की बात रही तो आपको आई बटन के अंदर एक कार्ड मिल जाएगा, उसके ऊपर आप क्लिक करोगे ना तो उस वीडियो को फॉलो करना, आपको यहाँ पे जो है फ्लैशिंग के अंदर कोई इशू नहीं आने वाला। एक चीज़ आपको जो है और मैं बता देता हूँ, जब आप डाउनलोड करो ना तो उसको जो है आई डी एम प्लस वगैरह के अंदर ही डाउनलोड करना, आपको कोई ऐसे दिक्कत नहीं आएगी। अगर क्रोम वगैरह के अंदर आप डाउनलोड करोगे ना, मे बी आपकी फाइल करप्ट हो सकती है। अदरवाइज आपका जो डिवाइस है ना, जब आप फ्लैश करके ऑक्सीजन ओएस आपका जो बूट एनिमेशन आएगा वहाँ पे थोड़ा आपको इशू आ सकता है, वहाँ पे आपका जो डिवाइस है वो स्टक हो जाएगा। तो उसी उस कंडीशन के अंदर आपको यहाँ पे जो है रोम को फिर से डाउनलोड करके फ्लैश करना होगा। तो चलो इस वीडियो के लिए बस इतना ही। आई होप कि आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर पसंद आए तो लाइक करना, सब्सक्राइब करना एंड मैं मिलता हूँ आपसे एक अगली न्यू इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ।